हेलो स्टूडेंट्स, आज हिंदी में पढ़ेंगे शब्द बनाना, ठीक है? शब्द बनाना, जैसे कि वर्णमाला पढ़ चुके हैं हम, स्वर वर्ण, व्यंजन वर्ण, ओके? स्वर वर्ण आ से आ तक और व्यंजन वर्ण क से ज्ञ तक। अब यही वर्णमाला से हम शब्द बनाना सीखेंगे, ठीक है? तो शब्द बनाना पहले सीखते हैं, उसके बाद शब्दों से वाक्य बनता है है ना? तो पहले हम वर्णों को जोड़कर शब्द बनाते हैं, ठीक है? चलिए बनाना सीखते हैं। यहाँ पे लिखा है क, धन, प, ठीक है? धन का मतलब होता है जोड़ना, तो हम दोनों वर्णों को क्या कर देंगे? जोड़ देंगे। तो क, धन, प, ठीक है? तो क और धन लिखा है तो हम दोनों को एक साथ यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है? तो यहाँ पे क, प, कप, क्या हो जाएगा? कप। दोनों को जब हम बोलेंगे एक साथ मिला के तो हो जाएगा कप। इससे पहले उसको बोलते थे क और प, अब एक साथ ये जुड़ गया है तो इसको बोलेंगे कप। दूसरा है फल, फ ल, फल, फ धन ला, फल। घ धन ट, घट, ठीक है? घ धन ट, घट। घ धन र, धन मतलब होता है जोड़ना, तो दोनों को जोड़ दिए तो हो जाएगा घ र, घर। क्या हो जाएगा? घर। न धन ला, ना का उच्चारण ना होगा, ला का उच्चारण ला होगा, तो दोनों को हम एक साथ बोलेंगे तो क्या हो जाएगा? नल। न ल, नल। ब स, बस। इसको क्या पढ़ेंगे हम? बस। ज ग, जग। ख ग, ख धन ग, तो दोनों मिलकर क्या होगा? खग। ग धन ज, गज। गज मतलब होता है हाथी, खग मतलब होता है पक्षी या चिड़िया। व धन क, वक। दोनों को हम क्या पढ़ेंगे? वक। उ धन ना, ऊन। उ धन ना, ऊन। तो जैसा हम उच्चारण करते हैं वैसे ही उसको पढ़ते हैं। जैसे यहाँ पे ई और ख, ई धन ख, दोनों को मिला देंगे तो ईख, ईख। क्या पढ़ेंगे इसको? ईख, क्योंकि ये बड़ा ही है, ठीक है। एक बार पढ़ते हैं और। कप, फल, घट, घर, नल, बस, जग, खग, गज, वक, ऊन, ईख, ठीक है। यहाँ पे जो धन लगा है उसको हम यहाँ पे धन को नहीं लिखेंगे। जैसे शब्द बना रहे हैं तो यहाँ पे धन लिखा है, लेकिन यहाँ पे हमको धन को नहीं लिखना है, ठीक है।
अब यहाँ पे देखते हैं शब्द। शब्द कौन कौन से वर्णों से बना है है ना? तो कौन कौन से वर्ण से शब्द बना है उसको हम देखते हैं, ठीक है? जैसे यहाँ पे कप, ठीक है? कप, फल, घट, घर, नल, बस, जग, खग, गज, पर, भवन, कमल, लहर, ठीक है? तो ये सब क्या है? शब्द है। अब शब्द को हमें तोड़कर क्या करना है? वर्णों को अलग करना है। तो शब्द को हम वर्णों में कैसे चेंज कर सकते हैं या बदल सकते हैं? तो देखते हैं यहाँ पे कप लिखा है तो कप में कौन कौन से वर्ण हैं? क, धन, प, क, धन, प, कप, ठीक है? क, धन, प दोनों मिलके क्या बना है? कप। यहाँ पे फल है तो फल में कौन कौन से वर्ण हैं? फ और ल, फल, है ना? फ, धन, ला, इसको ऐसा अलग कर देते हैं, धन लगा के उसको अलग कर देते हैं। अलग अलग करना है तो, और उसको जोड़ना है तो धन को हम हटा देते हैं, है ना? जैसे घ, ट, घट, तो कौन कौन से वर्ण है? घ और ट, ठीक है? तो घ, धन, ट। घर, घर में कौन कौन से वर्ण है? घ, धन, र। नल, न, धन, ल। बस, ब, धन, स। जग, ज, धन, ग। खग, ख, धन, ग। गज, ग, धन, ज। पर, प, धन, र। भवन, भ, धन, व, धन, न। ये तीन अक्षर वाली है ना, तीन अक्षर है तो हम दो धन लगाएंगे। कमल, क, धन, म, धन, ला, तीन वर्ण है। क, म, ल, भ, व, न, इसमें कौन कौन कितने वर्ण हैं? तीन वर्ण हैं। ल, ह, र, लहर, ल, धन, ह, धन, र, लहर। तो इसको हम अगर वर्ण शब्द लिखा हुआ है तो उसको वर्ण में अलग करना है तो वहाँ पे धन लगाएंगे। और जैसे ठीक है, तो इसमें क्या करना है, शब्द दिया रहेगा उसको धन लगा के अलग करेंगे और जो धन लगा के दिया रहेगा उसको हमको जोड़ना है, धन को हटा के जोड़ना है। Okay, thank you.